नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है kinetic theory of gases के कंप्लीट चैप्टर डिस्कशन में। बहुत ही थोड़ी सी देर में, यानी कि हम आधे घंटे के अंदर पूरा चैप्टर जो है वो यहाँ पे डिस्कस करेंगे, सारे मेन कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो डिस्कस करेंगे, मेन जो फॉर्मूले हैं वो डिस्कस करेंगे जो कि आपके neet के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए भाई kinetic theory of gases के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो भाई फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस इस चैप्टर से ज़्यादा आते हैं। फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर है, फॉर्मूले बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन जितना फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर होता है उतना ही आप लोगों के लिए वो ईजी रहता है, क्योंकि फॉर्मूला लगा के अगर आंसर आ जाता है तो फिर गलती होने के चांसेस जो है कम रहते हैं। जो चैप्टर कंसेप्चुअल ज़्यादा होता है तो उसमें गलती होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। Chances of mistakes are less. और इसका डबल फायदा है, डबल धमाका है, थर्मोडायनेमिक्स की तरह ही। जैसे थर्मोडायनेमिक्स का डबल धमाका है, थर्मोडायनेमिक्स का डबल फायदा है, तो यहाँ पे केमिस्ट्री में भी इसका डबल फायदा आपको देखने को मिलेगा। सेम चैप्टर केमिस्ट्री में भी है, बस फर्क इतना है कि physics के अंदर हम सिर्फ आइडियल गैस की बात करते हैं और केमिस्ट्री में आइडियल गैस के साथ रियल गैस भी आ जाती है। एक से दो क्वेश्चंस इसमें एक्सपेक्टेड होते हैं, दो भी आ सकते हैं, और physics में तो आएंगे ही आएंगे, केमिस्ट्री में भी आ सकते हैं, तो ऑब्वियसली डबल फायदा तो हो ही रहा है। <coughs> तो कुछ पोस्टुलेट्स हैं kinetic theory of gases के, तो आइए सबसे पहले पोस्टुलेट की तरफ चलते हैं। Every gas consist of large number of particles, large number of molecules. ये एक बक्सा दिखाया है, बक्से के अंदर बहुत सारे मॉलिक्यूल्स जो हैं घूमते फिरते मैंने यहाँ पे दिखाए हैं। The size of particles is very small as compare to the volume of the gas occupied. Particles का जो साइज है वो गैस के वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में, भाई गैस का वॉल्यूम क्या है, जो इस कंटेनर का वॉल्यूम है वो गैस का वॉल्यूम है, लेकिन जो पार्टिकल्स का साइज है वो बहुत थोड़ा है। तो the size of particles is very very small as compare to the volume of the gas. All molecules are in the random thermal motion. सारे मॉलिक्यूल्स रैंडम थर्मल मोशन में इस तरीके से रैंडम मोशन कर रहे हैं, कोई किधर जा रहा है कोई किधर जा रहा है, रैंडम थर्मल मोशन है। थर्मल यानी कि ड्यू टू टेम्परेचर, थर्मल यानी कि टेम्परेचर की वजह से टेम्परेचर बढ़ेगा, रैंडम थर्मल मोशन बढ़ जाएगा। The average velocity of the all molecules is zero. अगर मैं इन सारे मॉलिक्यूल्स की एवरेज वेलोसिटी देखूंगा v के ऊपर वेक्टर, तो वो जीरो आएगी। क्यों? कोई किधर जा रहा है, कोई किधर जा रहा है, कोई ऊपर जा रहा है, कोई नीचे जा रहा है, कोई इधर जा रहा है, कोई इधर जा रहा है, तो सबकी वेलोसिटी कैंसिल हो रही है और एवरेज मिल करके जीरो बन रही है। उसके बाद आइडियल गैस मानने के लिए कुछ अजम्पशंस हैं जो आपको अज्यूम करनी पड़ती हैं अगर गैस को आइडियल मानना है। सबसे पहले तो गैस को आइडियल तब माना जाता है, a gas behaves an ideal gas under low pressure and high temperature. Pressure कम होना चाहिए और टेम्परेचर ज्यादा होना चाहिए। देखो प्रेशर ज्यादा होगा, सॉरी प्रेशर अगर कम होगा तो मॉलिक्यूल्स दूर दूर जाएंगे, और टेम्परेचर ज्यादा होने से भी मॉलिक्यूल्स दूर दूर जाएंगे। यानी कि मॉलिक्यूल्स जितने दूर दूर होंगे उतना गैस का आइडियल बिहेवियर होगा। तो गैस के मॉलिक्यूल्स को दूर दूर लेके जाने के लिए प्रेशर कम होना चाहिए और टेम्परेचर ज्यादा होना चाहिए। तो सर दूर दूर जाने से होता क्या है? दूर दूर जाने से उनके बीच में कोई इंटरेक्शन नहीं होता। देयर इज नो इंटरेक्शन या अट्रैक्टिव या repulsive forces between the molecules except collision. ये जो गैस मॉलिक्यूल्स हैं इनके बीच में आपस में कोई फोर्स नहीं लग रहा क्योंकि ये बहुत दूर दूर हैं, तो इनके बीच का इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स हम इग्नोर कर सकते हैं, अट्रैक्टिव रिपल्सिव फोर्सेस को इग्नोर कर सकते हैं आइडियल गैस के अंदर। ये सिर्फ कोलिजन कर सकते हैं, इसके अलावा इनमें आपस में कोई इंटरेक्शन नहीं हो सकता। क्योंकि जीरो इंटरेक्शन है, due to zero interaction the potential energy of the ideal gas is assumed to be zero. क्योंकि इंटरेक्शन नहीं है इसलिए आइडियल गैस की पोटेंशियल एनर्जी जीरो मानी जाती है। तो सिर्फ जो इंटरनल एनर्जी है गैस के पास वो काइनेटिक एनर्जी की वजह से, इंटरनल एनर्जी यू से लिखते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ किसकी वजह से है? काइनेटिक एनर्जी की वजह से है। तो आप समझ गए आइडियल गैस क्या है, लो प्रेशर हाई टेम्परेचर पे है, मॉलिक्यूल्स दूर दूर हैं, उनके बीच में कोई इंटरेक्शन नहीं है, पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, जो भी उनकी एनर्जी है कौन सी एनर्जी है? काइनेटिक एनर्जी है। क्या ये बात समझ गए? सारा चि-, कच्चा चिट्ठा क्लियर हो गया? ओके, अभी तो और बातें हैं। The gas molecules are assumed perfect elastic spheres. जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं उनको परफेक्ट एक छोटे-छोटे इलास्टिक स्फीयर्स जो है वो कंसीडर किया जाता है। Collision between molecules and with the wall are assumed elastic. Molecules का आपस का कोलिजन और दीवार के साथ कोलिजन, सारे कोलिजन्स इलास्टिक कोलिजन अज्यूम किए जाते हैं, मतलब कि कोई एनर्जी लॉस नहीं होता। Particles move in straight line between collisions. दो कोलिजन्स के बीच में जो पार्टिकल का रास्ता है, जैसा कि आपको दिख रहा है, वो स्ट्रेट लाइन होगा भाई, ठीक है ना। दो कोलिजन्स के बीच में पार्टिकल का जो रास्ता है वो स्ट्रेट लाइन होगा। तो ये कुछ एजम्पशंस हैं जो कि आइडियल गैस के लिए होनी चाहिए। अब फॉर्मूला क्या है आइडियल गैस का? PV is equals to nRT, pressure, volume, number of moles, universal gas constant and temperature. N is the number of moles, R is the universal gas constant, ये आर की वैल्यू है 8.314 जूल पर मोल पर केल्विन, या फिर 1.98 या अप्रोक्सीमेटली से 2 लिख सकते हैं, ठीक है ना। कैलोरी पर मोल पर केल्विन, वन कैलोरी इतने जूल के बराबर होता है। तो यह आर की वैल्यू है। एक और फॉर्म है लिखने का, PV is equals to capital N K T. Capital N होता है number of molecules, small n होता है number of moles, capital N होता है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। K होता है बोल्ट्जमैन्स कांस्टेंट, इसकी वैल्यू होती है 1.38 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री जूल पर केल्विन। अगर आपको आर पता है तो उससे बोल्ट्जमैन कांस्टेंट इस फॉर्मूले से आ जाता है, R is equals to N A K. N A क्या है? Avogadro number. N A K नाक, इसको याद रखने का तरीका मुझे आज तक याद है कि R is equals to नाक, एन ए इंटू के। तो अगर आपको आर पता है तो के की वैल्यू पता लग जाएगी। एक और फॉर्म है आइडियल गैस को लिखने का, P is equals to rho R T by M naught. Rho है density of gas, M naught है मॉलिक्यूलर मास। तो इसमें भी आप लिख सकते हो डेंसिटी क्या होगा, मास अपॉन वॉल्यूम। तो ये तीनों इक्वेशंस हैं जो आपकी आइडियल गैस की बन रही हैं। Universal gas constant, Boltzmann constant, Avogadro number, अलग-अलग फॉर्म में अलग-अलग इक्वेशन है, लेकिन है आइडियल गैस की ही, याद रहनी चाहिए। उसके बाद स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर, जिसको हम एसटीपी कहते हैं, वो क्या होता है? एसटीपी पे टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस यानी कि 273 केल्विन, प्रेशर 1 एटीएम यानी कि 1.013 इंटू टेन की पावर 5 पास्कल, और 1 mole of an ideal gas, अगर आइडियल गैस का 1 मोल ले लिया जाए at standard temperature and pressure, तो वो इतना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगा। एक mole of ideal gas standard temperature pressure पे इतना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगी। चाहो तो PV is equals to nRT से वॉल्यूम निकाल भी सकते हो। गैस के लॉज, ये गैस के लॉज कौन-कौन से जो लॉज हैं जो गैस को गवर्न करते हैं, आइए नजर मारते हैं। पहला है बॉयल्स लॉ। कह रहे हैं कि कांस्टेंट टेम्परेचर पे, इस इक्वेशन की तरफ देखते रहना, अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो पीवी का प्रोडक्ट कांस्टेंट होगा, P1 V1 P2 V2 या P inversely proportional to V। Graph ऐसा आएगा, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होगा, ठीक है जी, ध्यान रखना। चार्ल्स लॉ, चार्ल्स लॉ में अगर प्रेशर कांस्टेंट है, ये प्रेशर कांस्टेंट है तो वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टेम्परेचर के, वॉल्यूम बाय टेम्परेचर का जो रेशो है वो कांस्टेंट रहेगा, V1 by T1 V2 by T2 के इक्वल होगा। क्योंकि volume directly proportional to temperature है तो ग्राफ स्ट्रेट लाइन होगा, ओरिजिन से पास करता हुआ नजर आएगा, पास नहीं करवाना। देखो मैंने डॉटेड लाइन दिखा रखी है क्योंकि वॉल्यूम मैं जीरो नहीं दिखा सकता, ना ही मैं टेम्परेचर जीरो दिखा सकता हूं, तो ओरिजिन में से पास नहीं करवाना, बस ऐसे दिखाना कि पास हो सकता है। टेम्परेचर किसमें, केल्विन में।
गेल्यूसेक लॉ, वॉल्यूम कांस्टेंट अगर है तो pressure directly proportional to temperature होगा, ठीक है जी, और प्रेशर बाय टेम्परेचर का रेशो कांस्टेंट होगा, P1 by T1, P2 by T2, और प्रेशर टेम्परेचर के ग्राफ जो होगा वो भी स्ट्रेट लाइन होगा क्योंकि pressure directly proportional to temperature है और वो ओरिजिन से पास होता हुआ नजर आएगा। ये तो तीन लॉ हो गए, बॉयल्स लॉ में टेम्परेचर कांस्टेंट, चार्ल्स लॉ में प्रेशर कांस्टेंट, गेलुसेक लॉ में volume constant. Avogadro law, Avogadro law क्या कहता है? बड़ा आसान है। At same temperature and pressure equal volumes of all gas contain equal number of molecules. कहने का बड़ा सिंपल सा मतलब है कि अगर प्रेशर इक्वल है, वॉल्यूम इक्वल है और टेम्परेचर इक्वल है तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी बराबर होंगे। भाई PV is equal to N K T होता है। अगर गैस का प्रेशर बराबर है दो gases का, दो gases का वॉल्यूम बराबर है, दो gases का टेम्परेचर बराबर है, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी क्या होंगे? बराबर होंगे। ये एवोगैड्रो लॉ है। At same temperature pressure equal volume, यानी कि टेम्परेचर प्रेशर वॉल्यूम तीनों बराबर हैं तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल भी उन दो gases के बराबर होंगे। अगला law, Dalton's law of partial pressure. क्या लॉ है? The total pressure exerted by the mixture of non reactive gases is equal to the sum of partial pressures that each gas would exert individually if they would have occupied same volume at a given temperature. देखो यार, नॉन रिएक्टिव gases के मिक्सचर की बात हो रही है। नॉन रिएक्टिव gases जैसे कि नाइट्रोजन हाइड्रोजन मिलके अमोनिया बना देते हैं, तो रिएक्शन नहीं करवाना gases का, gases को अलग-अलग आइडेंटिटी मानना है, ठीक है जी। तो मान लीजिए कि यहां पे गैस भरी हुई है V वॉल्यूम T टेम्परेचर में, प्रेशर P1 पे, फिर V वॉल्यूम T टेम्परेचर पे ही दूसरी गैस भरी हुई है प्रेशर P2 पे, फिर V वॉल्यूम T टेम्परेचर पे ही तीसरी गैस भरी हुई है प्रेशर P3 पे। तो जब इन तीनों gases को एक ही बक्से के अंदर ले आएंगे, सेम वॉल्यूम सेम टेम्परेचर पे, उसी बक्से के अंदर, पहले उस बक्से के अंदर एक गैस डाली प्रेशर P1, वैसा ही बक्सा लिया प्रेशर P2, वैसा ही बक्सा लिया प्रेशर P3, वैसा ही बक्सा लिया, उसमें तीनों गैस डाल दी, तो वो जो प्रेशर बनेगा वो तीनों gases के प्रेशर के बराबर होगा। या चार होंगी तो चार, पांच होंगी तो पांच। इसे कहते हैं Dalton's law of partial pressure. ध्यान रखना, same volume same temperature, at a same volume at a given temperature, volume temperature क्या होना चाहिए? सेम होना चाहिए। तो आप प्रेशर्स को डायरेक्टली ऐड कर सकते हो, यानी कि जो प्रेशर वो gases इंडिविजुअली लगाएंगी, अगर इंडिविजुअली अकेली अकेली उस बक्से के अंदर पड़ी हुई हैं तो P1 लगा रही है, P2 लगा रही है, P3 लगा रही है, एक साथ कंबाइन कर दिया तो प्रेशर ऐड हो जाएगा, बस। ठीक है जी।
Graham's law of diffusion, high concentration से लो कंसंट्रेशन की तरफ गैस जाती है, उसको दिखता है कि इस तरफ मॉलिक्यूल ज़्यादा है, इस तरफ कम है, तो वो हाई से लो की तरफ जाएगी, ठीक है ना। तो जब वो डिफ्यूज होगी, the rate of diffusion of gas is inversely proportional to the square root of its molecular weight. जो गैस का रेट ऑफ डिफ्यूजन होगा वो उसके मॉलिक्यूलर वेट के स्क्वायर रूट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा, यानी कि जो भारी गैस होगी उसका रेट ऑफ डिफ्यूजन कम होगा। यहां पे आप देख पा रहे हो इसमें से गैस जो है वो डिफ्यूज हो रही है और कंटेनर में से बाहर जा रही है, यानी कि हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन जा रही है, ठीक है जी। Pressure exerted by ideal gas, ideal gas के द्वारा कितना प्रेशर एग्जर्ट किया जाता है, उसका फॉर्मूला है one by three rho V R M S का स्क्वायर। वन बाई थ्री रो तो डेंसिटी होती है, वी आर एम एस का स्क्वायर। इसी इक्वेशन से P V is equals to N R T बनता है, इसी इक्वेशन से P V is equals to N R T बनता है। वी आर एम एस क्या है? Root mean square speed. Root mean square speed क्या होती है? जैसे मान लो एक गैस के अंदर काफी सारे मॉलिक्यूल्स हैं, एक की स्पीड we one, दूसरे की we to, तीसरे की V three, up to up to so on. तो सारे मॉलिक्यूल्स की स्पीड का स्क्वायर कर दो। मान लो एन मॉलिक्यूल्स हैं, V one square V two square by N, square करके मीन करके अंडर रूट कर देना, उसे कहते हैं root mean square speed, R M S speed. देखो क्या किया, रूट मीन मतलब एवरेज, किसका एवरेज लिया है? वेलोसिटी के स्क्वायर का। वेलोसिटी के स्क्वायर का एवरेज लेके उसका रूट करना रूट मीन स्क्वायर कहलाता है। समझ गए? ओके। इन तीनों स्पीड्स के एक फॉर्मूले हैं। देखो अलग अलग स्पीड्स होती हैं गैस मॉलिक्यूल्स की, जिनके बारे में हम यहां पे बात कर रहे हैं। एक होती है रूट मीन स्क्वायर स्पीड, जो बता दिया मैंने आपको, under root three R T by M naught, या के की फॉर्म में लिखोगे under root three K T by small M. Capital M naught molecular mass है, स्मॉल एम एक मॉलिक्यूल का मास है। Average speed under root eight R T by pi M naught या under root K eight K T by pi small M, ठीक है ना। आर टी लिखोगे तो एम नॉट आएगा, के टी लिखोगे तो एम आएगा, ठीक। ये एवरेज स्पीड है, एवरेज वेलोसिटी जीरो है। अगर आप डायरेक्शन कंसीडर करोगे, अभी अभी मैंने आपको बताया था कि एवरेज वेलोसिटी सारे मॉलिक्यूल्स की जीरो है, क्योंकि कोई इधर जा रहा है, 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 कैंसल हो रही है। एवरेज स्पीड जीरो नहीं है। एवरेज स्पीड का फॉर्मूला ये रहा भाई, और most probable speed gas molecules में से ज्यादातर मॉलिक्यूल्स की जो स्पीड होगी, ज्यादातर मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स के पास जो स्पीड होगी उसे कहते हैं मोस्ट प्रोबेबल स्पीड। फॉर्मूला है under root two R T by M naught या under root two K T by small M, that is the most probable speed. R M S speed, average speed, most probable speed, ये इनका ऑर्डर है। सबसे ज्यादा आरएमएस, फिर एवरेज, फिर मोस्ट प्रोबेबल। और एवरेज वेलोसिटी जो है वो जीरो है, वो अलग चीज है, ठीक है जी। ये एवरेज स्पीड है, ये एवरेज वेलोसिटी है। तो इस बात को समझ लीजिएगा कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। कहीं क्वेश्चन में एवरेज वेलोसिटी पूछी गई हो और आप under root eight R T by pi M naught tick कर दो, सब बर्बाद हो जाएगा। Maxwell distribution curve, most probable speed के लिए मैक्सवेल ने एक डिस्ट्रीब्यूशन कर्व बताया था। मैक्सवेल ने क्या कहा कि मान लो कि टी वन टेम्परेचर है, उसने टी वन टेम्परेचर पे ये कर्व बनाई, ये number of molecules having speed v, इधर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं और इधर स्पीड v है। तो आप देख पा रहे हो कि v most probable one, ये स्पीड वाले बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं टी वन टेम्परेचर पे, सबसे ज्यादा मॉलिक्यूल्स, ये नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बता रही है भाई, तो इस स्पीड वाले सबसे ज्यादा मॉलिक्यूल्स हैं। फिर उसके बाद मैंने टेम्परेचर बढ़ा दिया, ठीक है ना, T two greater than T one कर दिया। अब उसकी वजह से ये जो कर्व है ना, ये नीचे आ गया और इसका जो पीक है वो उधर शिफ्ट हो गया। यानी कि टेम्परेचर बढ़ाने से मोस्ट प्रोबेबल स्पीड बढ़ती है, क्योंकि v most probable जो है वो under root two R T by M naught होती है। तो ऑब्वियसली अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो मोस्ट प्रोबेबल स्पीड बढ़ेगी। तो टेम्परेचर बढ़ाया, मोस्ट प्रोबेबल स्पीड बढ़ गई, ज्यादातर मॉलिक्यूल्स की अब ये स्पीड है। लेकिन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जिनकी मोस्ट प्रोबेबल स्पीड है वो कम हो गई। भाई ज्यादातर मॉलिक्यूल्स की जो स्पीड होती है उसे मोस्ट प्रोबेबल स्पीड कहते हैं। कम टेम्परेचर पे ये ग्राफ है, ज्यादा टेम्परेचर पे मोस्ट प्रोबेबल स्पीड तो बढ़ गई, लेकिन number of molecules having most probable speed वो डिक्रीज हो गई। यानी कि अगर पहले मान लो 50 मॉलिक्यूल्स के पास ये स्पीड थी, तो अब सिर्फ 25 के पास ये वाली हो। समझ पा रहे हो? अब 25 के पास मोस्ट प्रोबेबल होगी, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स क्या हो गए, कम हो गए। ये मैक्सवेल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन कर्व है। Degrees of freedom, degrees of freedom क्या होता है? डिग्रीज ऑफ फ्रीडम एफ से लिखते हैं। Number of independent ways in which a molecule can exhibit motion और can have energy. Number of independent तरीके जिससे कि मॉलिक्यूल के पास मोशन हो सकता है या एनर्जी हो सकती है, उसे डिग्री ऑफ फ्रीडम कहते हैं। Number of independent coordinates required to completely describe the position of a system, या फिर इसको कहने का दूसरा तरीका कि number of independent coordinates जितने चाहिए सिस्टम को कंप्लीटली डिस्क्राइब करने के लिए, उसकी पोजीशन को कंप्लीटली डिस्क्राइब करने के लिए, उसे डिग्री ऑफ फ्रीडम कहते हैं। देखो कितने इंडिपेंडेंट मोशन हैं, कितने इंडिपेंडेंट तरीके हैं मॉलिक्यूल के एनर्जी लेने के, या फिर कितने इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट्स चाहिए उसकी पोजीशन को डिफाइन करने के लिए। तीनों चीजें ही डिग्री ऑफ फ्रीडम की तरफ इशारा करती हैं। Number of degrees of freedom कितने होते हैं, आइए बात करते हैं। एफ को मैं लिखूंगा total degree of freedom, F T को मैं लिखूंगा translational degree of freedom, F R को मैं लिखूंगा rotational degree of freedom, F V को मैं लिखूंगा वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम। तो यहां पे मैंने गैस बनाई है, monoatomic, diatomic, polyatomic linear, polyatomic non linear. Poly मतलब दो से ज्यादा एटम्स, लेकिन गैस लीनियर शेप है, जैसे carbon dioxide. Polyatomic non linear <coughs> यानी कि शेप लीनियर नहीं है, ठीक है जी, तो वो केस। तो translational degree of freedom monoatomic gas के लिए तीन, डायटोमिक के लिए तीन, पॉलीएटॉमिक के लिए तीन, पॉलीएटॉमिक नॉन लीनियर के लिए तीन। अगर मैं मोनोटॉमिक के लिए, चलो पहले मोनोटॉमिक के लिए बात कर लेते हैं, ठीक है जी। तो मोनोटॉमिक के लिए ट्रांसलेशनल तीन है, रोटेशनल जीरो है, टोटल तीन हो गए, तीन प्लस जीरो तीन। डायटोमिक के लिए ट्रांसलेशनल तीन, रोटेशनल दो, टोटल पांच। पॉलीएटॉमिक लीनियर के लिए भी तीन और दो पांच ही होंगे। पॉलीएटॉमिक नॉन लीनियर के लिए तीन तीन छह हो जाएंगे, इसमें रोटेशनल तीन है। आप देख पा रहे हो ट्रांसलेशनल सब में तीन है, बस रोटेशनल चेंज हो रहे हैं, जिसकी वजह से टोटल चेंज हो रहा है। एक बात और ध्यान दो, डाईएटॉमिक और पॉलीएटॉमिक लीनियर, इसके डिग्री ऑफ फ्रीडम आपको सेम मिलेंगे। डाईएटॉमिक और पॉलीएटॉमिक लीनियर में कोई फर्क नहीं है। हाई टेम्परेचर पे वाइब्रेशनल डिग्रीज ऑफ फ्रीडम भी एक्टिवेट हो जाते हैं, यानी कि हाई टेम्परेचर पे आपको वाइब्रेशनल एनर्जी भी कंसिडर करनी पड़ती है। मोनोटॉमिक के केस में कोई वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम नहीं होता, भले ही हाई टेम्परेचर हो। लो टेम्परेचर पे या जब तक टेम्परेचर गिवन ना हो तब तक आपको वाइब्रेशनल के बारे में कोई बात नहीं करनी है। हाई टेम्परेचर पे भी मोनोटॉमिक के लिए जीरो है, डायाटॉमिक के लिए वन है, लेकिन उसका कंट्रीब्यूशन डबल लिया जाता है, ठीक है ना, ये बात का याद रखिएगा। डायाटॉमिक के लिए वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम वन होता है, लेकिन उसका कंट्रीब्यूशन डबल लिया जाता है, यानी कि उसको टू माना जाता है, ठीक है जी। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। पॉलीएटॉमिक के लिए हमें वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम में जाने की कोई आवश्यकता नहीं है, ना ही हमारे syllabus में वो चीज है और ना ही कभी पूछा गया है।
Law of equipartition of energy कह रहे हैं कि सारी energy is equally distributed among all degrees of freedom, ठीक है ना, equally distributed among all degrees of freedom. दोबारा दोबारा इक्वली लिखने की जरूरत नहीं है, तो यहां से मैं इक्वली मिटा देता हूं, तो यहां से ये मिट गया है, ठीक। चलो बहुत बढ़िया। तो ये कह रहे हैं कि total energy is equally distributed among all degrees of freedom. जो भी गैस की टोटल एनर्जी है वो सारे डिग्रीज ऑफ फ्रीडम में इक्वली डिवाइड हो जाती है। यानी कि जैसे यहां पे मोनोटॉमिक गैस है, इसके तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम है, तो गैस की जो भी टोटल एनर्जी होगी वो तीनों में इक्वली डिवाइड हो जाएगी, ये कहने का मतलब है। तो energy per molecule per degree of freedom half K T होती है। एक डिग्री ऑफ फ्रीडम में पर मॉलिक्यूल अगर एनर्जी देखी जाए तो हाफ के टी होती है। एक डिग्री ऑफ फ्रीडम में पर मोल अगर एनर्जी देखी जाए तो हाफ आर टी होती है। यानी कि एक मोल ऑफ गैस के अगर मैं एक डिग्री ऑफ फ्रीडम की एनर्जी देखूंगा तो वो हाफ आर टी होगी। <coughs> इसी के बेस पे मैं टोटल एनर्जी निकाल सकता हूं। मुझे अब पता चल गया कि एक मोल के लिए, ठीक है ना, पर मोल, एक मोल के लिए और एक डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए, एक मोल और एक डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए हाफ आर टी है। तो अगर एन मोल होंगे और एफ डिग्री ऑफ फ्रीडम होंगे तो फॉर्मूला ये हो जाएगा, हाफ आर टी तो है ही, देखो आर टी बाई टू तो लिखा ही हुआ है, एन और एफ से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गई total energy of the molecule, जो total internal energy of the molecule N by two F R T. अब इसको ऐसा लिख सकते हैं N into F R by two into T. ये एफ आर बाई टू जो है वो सीवी है, specific heat capacity, molar specific heat capacity at constant volume, यानी कि एन सी वी टी लिख सकते हो। डेल्टा यू याद है, एन सी वी डेल्टा टी, वो यहीं से आता है। मेरी बात ध्यान से सुनो, इंटरनल एनर्जी जो गैस की होती है वो एन सी वी टी होती है। ऐसे सुनो, सी वी की value F R by two होती है, तो इंटरनल एनर्जी को ये लिख सकते हो और डेल्टा यू को N C V delta T लिख सकते हो। C P minus C V R होता है, सी वी की value F R by two है, जब वो पुट करेंगे तो सी पी की वैल्यू ये आ जाएगी F by two plus one into R. Gamma C P by C V का रेशो होता है, ये सी वी की वैल्यू है, ये सी पी की वैल्यू है, दोनों को डिवाइड करोगे ये गामा की वैल्यू आ जाएगी one plus two by F. F की वैल्यू पुट करो गामा मिल जाएगा। या फिर एफ को गामा की फॉर्म में अरेंज करने से F is equals to two by gamma minus one आ जाता है। मतलब ये गामा का फॉर्मूला है एफ की फॉर्म में, ये एफ का फॉर्मूला है गामा की फॉर्म में।
सीवी का फॉर्मूला, ये एफ का फॉर्मूला आ गया two by gamma minus one, इसको इसमें रख दो भाई, इसमें रखोगे वो बन जाएगा CV R by gamma minus one, और सीपी आएगा gamma R by gamma minus one. दोनों का रेशो कर लो, गामा है, दोनों का रेशो कर लो, गामा है, सीपी बाय सीवी गामा है। समझ गए भाई? लिख भी देते हैं CP by CV that is gamma, तो ये हमारे पास गामा है, ठीक है जी। R by gamma minus one, gamma R by gamma minus one. तो सीवी के दो फॉर्मूले हैं बेटा, F R by two, R by gamma minus one. CP के दो फॉर्मूले हैं, F by two plus one into R या gamma R by gamma minus one. Gamma को एफ की फॉर्म में ऐसे लिखा जाता है, एफ को गामा की फॉर्म में ऐसे लिखा जाता है, समझे? अब जब ये वैल्यूज पुट करी, जब डिग्रीज ऑफ फ्रीडम की वैल्यू पुट करी, तो ये चार्ट बनके आपके सामने हाजिर है। यहां पे gases लिखी हैं, monatomic, diatomic, polyatomic linear, polyatomic non linear. जैसा कि मैंने आपको बताया था कि डायाटॉमिक गैस और पॉलीएटॉमिक लीनियर कोई फर्क नहीं है, सारे फॉर्मूले सेम मिलेंगे आपको। एफ का formula two by gamma minus one, ये डिग्री ऑफ फ्रीडम मोनोटॉमिक के तीन, डायटोमिक के पांच, पॉलीटॉमिक लीनियर पांच एंड पॉलीटॉमिक नॉन लीनियर छह। सीवी की value F R by two या R by gamma minus one. जब वैल्यूज पुट करोगे एफ की तो ये आ जाएगा three R by two, five R by two, five R by two, three R. CP की value F by two plus one into R या gamma R by gamma minus one, तो सीपी की value five R by two, seven R by two, seven R by two and four R. Gamma इनका रेशो होता है सीपी बाय सीवी या one plus two by F भी बोल सकते हो। तो गामा यहां पे सीपी बाय सीवी करेंगे पांच बटे तीन, सात बटे पांच, सात बटे पांच एंड चार बटे तीन। देख पा रहे हो ये गामा की वैल्यूज है। तो एक बार देख लो, मोनोटॉमिक के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम तीन, सीवी की value three R by two, CP की value five R by two, gamma की value five by three. Ratio diatomic के लिए पांच, five R by two, seven R by two, सात बटे पांच। ट्राइएटॉमिक सॉरी पॉलीटॉमिक लीनियर के लिए सेम, पॉलीटॉमिक नॉन लीनियर के लिए छह, सीवी की वैल्यू थ्री आर, सीपी की वैल्यू फोर आर, इसके लिए फोर बाय थ्री। समझ गए? बस वैल्यूज पुट करनी है, वो फॉर्मूले वहां पे लिखे हुए हैं, उन फॉर्मूलों में बस आपको एफ की वैल्यू पुट करनी है, आपको कुछ नहीं करना। एफ की वैल्यू पुट करते चले जाओ, ये बन जाएगा, फिर ये बन जाएगा, फिर गामा भी बन जाएगा। ठीक है जी। <coughs> मीन फ्री पाथ, आपको पता है कि गैस मॉलिक्यूल्स का जो मोशन है वो रैंडम होता है, जिगजैग पाथ होता है, random motion, gas molecules randomly move करते हैं। ये मोशन मैंने आपको दिखा रखा है। इस पाथ को कहते हैं जिगजैग पाथ और इस मोशन का नाम है ब्राउनियन मोशन। ये डिस्कवर किया था रॉबर्ट ब्राउन ने, उसके नाम पे पड़ा है ब्राउनियन मोशन। अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो ये रैंडम मोशन बढ़ जाएगा, यानी कि बहुत तेजी से मॉलिक्यूल्स इधर उधर उछलने लगेंगे। अब मीन फ्री पाथ होता क्या है? The average distance covered by the molecule between two collisions. जब ये मॉलिक्यूल्स रैंडमली मूव करेगा तो ये कोलिजन करेगा, ठीक है ना। दो कोलिजन्स के बीच का जो पाथ होता है उसको फ्री पाथ कहते हैं। आप देख पा रहे हो ये फ्री पाथ दो कोलिजन्स के बीच का पहला कोलिजन किया, फिर अगला कोलिजन करने तक, उससे अगला कोलिजन करने तक, फिर उससे अगला कोलिजन करने तक, लैम्डा वन डिस्टेंस कवर किया, फिर लैम्डा टू किया, अगला कोलिजन करने तक लैम्डा थ्री किया। ये सारे फ्री पाथ्स हैं। दो कोलिजन्स के बीच के रास्ते को फ्री पाथ कहते हैं और उन सब का एवरेज मीन फ्री पाथ। सारे रास्तों का एवरेज निकाल दो, मीन फ्री पाथ। इसका फॉर्मूला ये बन के आता है one by under root two pi N D square. इसमें एन क्या है? Number density, number of molecules per unit volume, ठीक है जी। यूनिट वॉल्यूम में कितने मॉलिक्यूल्स गैस के आ जाते हैं वो है ये। डी है डायामीटर ऑफ मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल का साइज जो है उस पर भी डिपेंड करता है मीन फ्री पाथ कितना होगा। अगर नंबर डेंसिटी ज्यादा होगी, भीड़ ज्यादा होगी तो फ्री पाथ कम हो जाएगा, यानी कि दो कोलिजन्स के बीच का रास्ता छोटा रह जाएगा अगर भीड़ ज्यादा होगी तो। अगर साइज ज्यादा होगा तो भी रास्ता छोटा रह जाएगा, डायामीटर ज्यादा तो भी रास्ता छोटा, भीड़ ज्यादा तो भी रास्ता छोटा। क्लियर हो रही है बात? तो ये है mean free path. Last topic है जब हम gases को मिक्स करते हैं, दो gases को मिक्स करते हैं तो ये फॉर्मूले याद रखने वाले हैं। ये है number of moles directly add हो सकते हैं, इंटरनल एनर्जी डायरेक्टली ऐड हो सकती है, मॉलिक्यूलर मास डायरेक्टली ऐड नहीं हो सकता। अगर मान लो एक गैस है जिसके एन वन मोल्स हैं और मॉलिक्यूलर मास एम वन है, एन टू मोल्स हैं, मॉलिक्यूलर मास एम टू है, तो ये इक्विवेलेंट मॉलिक्यूलर मास उस गैस का आ जाएगा N one M one N two M two upon N one plus N two. CV mixture निकालना हो, एक गैस का सीवी पता हो, दूसरी का पता हो, दोनों को मिक्स करके सीवी निकालना हो तो ये फॉर्मूला है N one C V one N two C V two upon N one plus N two. Similarly CP mixture, gamma mixture निकालना हो दोनों को डिवाइड कर दो। गामा मिक्सचर निकालने के लिए ऐसा मत कर देना N one gamma one N two gamma two upon N one plus N two, ये गलत हो जाएगा, this is wrong. Gamma mixture निकालने के लिए सीवी मिक्सचर सीपी मिक्सचर आप निकालोगे फिर रेशो करोगे, ठीक है ना। या फिर सीपी मिक्सचर, अब मान लो सीवी मिक्सचर आपने निकाल लिया तो CP mixture minus CV mixture is equals to R वाला भी तरीका आप इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है ना। सपोज करो आपको गामा मिक्सचर निकालना है, आपने सीवी मिक्सचर निकाल लिया, तो आपको सीपी मिक्सचर निकालने की जरूरत नहीं है इस फॉर्मूले से। आप डायरेक्टली ये लगाओ सीवी मिक्सचर पता है, आर सीपी मिक्सचर आ जाएगा, फिर दोनों को डिवाइड कर दो। ये फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। या फिर ये नहीं करना चाहते तो गामा मिक्सचर के लिए ये फॉर्मूला है, ठीक है ना। N one gamma one plus N two gamma two upon N one plus N two नहीं करना, ये करना है N one plus N two upon gamma mixture minus one is equals to N one by gamma one minus one plus N two by gamma two minus one, ठीक है ना। ये वहां से आया है, जैसे सीवी का फॉर्मूला होता है R by gamma minus one, तो वहां से बन के आया है। ये neet के अंदर पी वाई क्यू भी इससे रिलेटेड आ चुका है, ठीक है ना। तो ये बात का आप ध्यान रखिएगा। इसी के साथ पूरा चैप्टर खत्म हो गया। सारे चैप्टर के कॉन्सेप्ट्स सुपर फास्ट तरीके से हमने यहां पे बड़ी जल्दी कवर कर लिए हैं, सारे फॉर्मूले कवर कर लिए हैं। इन फॉर्मूलों को रिवाइज कीजिएगा, इन कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज कीजिएगा और आपके पेपर के लिए ऑल द बेस्ट, धमाल मचा दीजिएगा और हमें याद रखिएगा। Bye bye.